हेलो मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, कैसे हो आप लोग। आज जो आप ये वाली गाड़ी अपनी स्क्रीन पर देख रहे हो, इस गाड़ी के बारे में बात करेंगे। पूरी वीडियो में इस गाड़ी को हम अच्छे से कवर करेंगे, सारी डिटेल्स के साथ बात करने वाले भाई इस गाड़ी के बारे में एक एक करके सारी चीज़ें समझाऊंगा, प्राइस प्राइस के बारे में, और भाई गाड़ी के अंदर क्या क्या एक्सेसरीज मिलती है, स्पेसिफिकेशन क्या क्या होने वाली है गाड़ी की, इंजन की, बूट की, इंटीरियर, एक्सटीरियर, सारी चीज़ें एक्सप्लेन करूंगा। तो भाई वीडियो में एंड तक जरूर बने रहना, और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करना मेरे चैनल को। अब करेंगे भाई थोड़ी सी बात एस्प्रेसो के बारे में। इस गाड़ी के अंदर सबसे बड़ी खास बात सबसे पहले बता देता हूँ मैं, जो बहुत खास बात भाई ये होने वाली है गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस। गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस भाई आपको 180 एम एम का मिलता है। एसयूवी वाली पूरी की पूरी फील है। ग्राउंड क्लियरेंस इतना हैवी मिल जाता है, इतना ज़्यादा मिल रहा है, तो एसयूवी वाली फील आएगी ही आएगी। एक चीज़ और बता देता हूँ, एस्प्रेसो में एक छोटी सी प्रॉब्लम मैंडेटरी है कि मतलब लोगों ने कई बार बोला है, काफ़ी लोग बोलते हैं गाड़ी चलाते हैं तो वाइब्रेट करती है, और जो इसका स्टेयरिंग है वो भी वाइब्रेट बहुत ज़्यादा करता है, बहुत ज़्यादा भी नहीं मतलब वाइब्रेट तो करता ही है। तो भाई उसका एक रीज़न होता है एरोडायनेमिक। अगर भाई देखो वाइब्रेट तो करेगी चीज़ें, है ना, थोड़ा बहुत तो करेगी क्योंकि इतने बजट में इस तरीके की गाड़ी। मगर हाँ ये है कि जो भी हमारे भाई लोग नई नई गाड़ी चलाना सीखते हैं या नई गाड़ी पहली गाड़ी अपने मारुति सुजुकी चला रही है नए नए सीखने के बाद, तो उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। गाड़ी में इतनी कोई मेजर परेशानी है या कमियाँ तो है नहीं, गाड़ी बहुत अच्छी है। और अब गाड़ी के बारे में डिटेल्स के बारे में
भाई साहब गाड़ी के लुक के बारे में थोड़ी सी हम बात करेंगे। फ्रंट प्रोफाइल की तरफ देखेंगे, फ्रंट प्रोफाइल से कैसी है। तो सबसे पहले भाई यहाँ पे देखिए पूरा का पूरा हेडलैम्प्स में हैलोजन का सेटअप मिल जाता है आपको। हाई बीम लो बीम के लिए यहाँ पे बल्ब मिल जाएंगे और भाई साइड में इंडिकेटर मिल जाएगा। और ग्रिल की बात करें, बीच में बहुत अच्छा सा मारुति सुजुकी का लोगो, एक क्रोम की ग्रिल थोड़ा यूनिक से डिज़ाइन में इस गाड़ी में देखने के लिए मिल जाती है आपको। और नीचे भाई इस तरीके की रेसिस्टेंसी वाली मैट ब्लैक फिनिश में ये वाली नीचे की बम्पर के नीचे बम्पर वाली ग्रिल दी हुई है और इसके नीचे ये सिल्वर कलर का कुछ एक्सेसरीज टाइप में एक यहाँ पे यहाँ पे भी ग्रिल लगाई हुई है। और इस क्लाइटिंग की बात करो तो ये भाई एंड टू एंड ये वाली क्लाइटिंग रहेगी, बिल्कुल बहुत बढ़िया लुक्स के साथ वैसे ये वाली गाड़ी आ जाती है। टायर की साइज़ करूँ इसमें तेरह इंचेस फोर्टीन इंचेस के मिल जाएंगे। V X I V X I plus में थर्टीन टू फोर्टीन इंचेस के टायर इसके अंदर अवेलेबल आपको गाड़ी के हो जाते हैं। फ्रंट में आपको डिस्क मिलेंगे, रियर मिलेंगे भाई पीछे। और एक बात बता देता हूँ आपको गाड़ी के बारे में, इसका कर्व वेट जो होने वाला है seven hundred seventy five curve weight इस गाड़ी का होने वाला है। वहीं लेंथ की बात करूँ इस गाड़ी की मैं, तो लेंथ भी बहुत अच्छी खासी आपको इस गाड़ी में मिल जाती है three five six five M M की। वहीं विड्थ भी, चौड़ाई बहुत अच्छी है इस गाड़ी की, one five twenty M M की चौड़ाई मिल जाती है। और वहीं भाई हाइट भी one five sixty seven M M की इसमें हाइट आपको देखने के लिए मिल जाएगी।
गाड़ी भाई हमारी हैचबैक सेगमेंट की है, मगर देखा जाए तो मिनी एसयूवी इसको हम गाड़ी को बोल सकते हैं। गाड़ी हैचबैक सेगमेंट की तो ज़रूर है, मगर इसको हम माइक्रो एसयूवी के सेगमेंट में भी लेके आ सकते हैं। गाड़ी अच्छी है। व्हील बेस की बात करेंगे भाई, गाड़ी का जो व्हील बेस है वो आपको बड़ा धांसू मिलने वाला है। व्हील बेस गाड़ी का भाई टू थ्री एट्टी एम एम का व्हील बेस इस गाड़ी के अंदर आपको मिल जाएगा। ये बहुत अच्छी चीज़ है, बहुत अच्छी बात है। और ये नीचे देख रहे हैं आप भाई, ये इस तरीके की जो ये आउट ऑफ मार्केट मतलब ये जो है सिल्वर कलर की रेलिंग पे यहाँ पे रनिंग बोर्ड पे ये एज ए एक्सेसरीज यहाँ पे लगाई हुई है। स्टैंडर्ड मॉडल में आप देखेंगे तो ये चीज़ें आपको ऐसी नहीं मिलेंगी। ये जो भाई मैट फिनिश के साथ है, इस तरीके का सिंपल वर्क आपको देखने के लिए सिर्फ यही मिलेगा। ठीक है भाई, तो ये तो हो गया एक्सेसरीज की बात। अब कर रहे थोड़े ओ आर बी एम की। ओ आर बी एम इस पर आपको ये स्क्रैचलेस रेसिस्टेंट यहाँ पे ब्लैक कलर के मैट फिनिश, मैट ब्लैक फिनिश के साथ ये मिल जाते हैं। डोर हैंडल भी सेम कैटेगरी ही रहने वाली है, सेम जो वहाँ पे यूज़ हुआ है वो ही यहाँ पे डोर हैंडल्स पे मिल जाएगा। ऊपर आपको एक वाइपर देखने के लिए मिल जाता है, ब्लैक कलर की रूफ, यहाँ पे टू वाइपर्स, ये सारी चीज़ें अच्छी है। फ्यूल कैपेसिटी की बात करो तो फ्यूल टैंक इसमें 27 लीटर का देखने के लिए मिल जाएगा। अब करेंगे पीछे की प्रोफाइल की बात। तो भाई पीछे से गाड़ी का पूरा का पूरा सेटअप ये वाला कंप्लीट रहने वाला है। पूरा का पूरा माहौल पीछे से गाड़ी का इस तरीके का देखने के लिए मिल जाएगा। ये भाई ऊपर देख रहे हैं स्पॉइलर, एक सस्ता टिकाऊ से स्पॉइलर आपको देखने के लिए मिल जाएगा, जो आपको ड्राइव फ्री, रेस फ्री, ये सारी चीज़ें रस्ट फ्री आपको रखेगा। चीज़ अच्छी है, एडिशनल है, आफ्टर मार्केट I think ये वाली लग जाती है ईजिली, स्टैंडर्ड मॉडल में नहीं मिलता। और भाई लाइट्स का सेटअप पूरा का पूरा हेलोजन का रहने वाला है, बराबर में इंडिकेटर, नीचे रिफ्लेक्टर, सामने एक मारुति सुजुकी का लोगो मिल जाएगा। ऊपर भाई देखेंगे तो आपको हाई माउंटेड आपको स्टॉप लैंप एक मिल जाता है। तो यहाँ पी-, यहाँ जो पीछे बम्पर देख रहे हैं पूरा स्क्रैचलेस रेसिस्टेंट, आगे की तरह बिल्कुल सेम डिज़ाइन पीछे भी दिया हुआ है। तो इस तरीके का हमें मिल जाता है। अब थोड़ी बात करेंगे चाबी की। चाबी इसमें आपको इस तरीके की मिलने वाली है, ये सेंटर लॉकिंग का काम करती है। रिमोट लगवा लेंगे ना अगर आप बाहर से तो भाई बढ़िया लगेगी। पूरी की पूरी सिंपल है ये वाली। तो इस तरीके की आपको इस गाड़ी में चाबी ऑफर कर दी जाती है। तो ये है हमारे एस-प्रेसो की पूरी साइड प्रोफाइल और बैक प्रोफाइल की बात। अब चलेंगे अंदर, अंदर से देखते हैं भाई। तो भाई अंदर से अब थोड़ा सा माहौल देख लेते हैं गाड़ी के अंदर से कैसी है। ये रहा हमारा दरवाज़ा, टू स्पीकर्स, बोतल होल्डर यहाँ पे मिल जाएगा आपको देखने के लिए। सिल्वर कलर की फिनिशिंग, मगर ये मैं आपको बता दूं कि ये बाहर से लगवाई हुई है, ठीक है, एज अ एक्सेसरीज ये आपको गाड़ी में नहीं मिलती। ओ आर बी एम को यहाँ से आप डंडी से हिला हिला के पुराने ज़मानों की तरह अपना हाथ दुखा दुखा के कर सकते हैं, ठीक है भाई। ओ आर बी एम के सेटअप्स इस तरीके के मिल जाते हैं। ये रही आपके सामने सीट्स। सीट्स में ये वाला इस तरीके का सेटअप आपको पूरा का पूरा देखने के लिए मिल जाएगा। एक बात और बताता हूँ, इस तरीके के ये डिज़ाइनिंग मिलेगी और कोई भी एडजस्टमेंट नहीं मिलेगा। ये खास बात है गाड़ी की, एक भी एडजस्टमेंट नहीं मिलेगा। स्टीयरिंग की बात करेंगे, स्टीयरिंग आपको सिंपल सादा सा ऐसे ही मिल जाता है। ये रहा आपका यहाँ पे स्टीरियो, यहाँ पे म्यूजिक सिस्टम का सारा हज़ार लाइट यहाँ से मिल जाएगी आपको। बीच में एसी के कंट्रोल्स मैनुअली यहाँ देखने के लिए मिल जाते हैं हमें। और एक बात बताऊँ, स्टीयरिंग एडजस्टेबल वगैरह से कुछ भी नहीं, पुराने टाइप वाला जो होता है अपना सुंदर टिकाऊ वाला एकदम इग्निशन ऑन करके मैं आपको एक बार क्लस्टर और दिखाता हूँ, ठीक है भाई। इस क्लस्टर देख लेते हैं। ये रहा ऑन कर दिया हमने। ये रहा हमारा बीच का पूरा का पूरा सेटअप बेस मॉडल में। भाई यही उम्मीद थी ये डंडी को पकड़ पकड़ के ट्रिपिंग वगैरह हिला के सारी इन्फॉर्मेशन आप देख सकते हैं। इसके बारे में और मैं ज़्यादा नहीं बता पाऊँगा, पुराने टाइप का आपको पता है कैसा मिलता है। फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन मिलते हैं, ट्वेल्व वोल्ट चार्जिंग सॉकेट आपको यहाँ मिल जाएगा, यूएसबी की कनेक्टिविटी, यहाँ थोड़ा सा स्पेस, टू कप होल्डर्स। और भाई यहाँ पे ये हमारा ग्लोव बॉक्स और दिखा देता हूँ मैं आपको, ग्लोव बॉक्स रह गया है। ग्लोव बॉक्स में गहराई इस गाड़ी के अंदर ठीक ठाक मिल जाती है। पीछे चलते हैं, पीछे से किस तरीके की है वो भी देख लेते हैं। पीछे से ये चीज़ देखिए, वाह ठीक है, अच्छी है, बढ़िया है, ये बोल सकता हूँ उसमें तो। यहाँ पावर विंडो वाला तो देखो मैंने कुछ बोला ही नहीं है अभी तक, आपको दिख ही रहा होगा सिल्वर कलर की ये एक्सेसरीज जैसी कि मैंने बताई। छोटा मोटा स्पेस बैठने के बाद हम अपना देख लेते हैं leg room space. Leg room बढ़िया है। हाँ स्पेस बैठने के मामले में कंफर्ट तो है गाड़ी के अंदर, और लेग रूम हमारा ठीक ठाक मिल जाता है। पाँच फुट आठ इंच मेरी हाइट है, पाँच फुट आठ इंच के हिसाब से अभी कुछ भी आगे पीछे सीट नहीं की है, सीट आगे पीछे जरूर कर सकते हैं। हाइट एडजस्टमेंट वगैरह ऐसा कुछ भी, हेडरेस्ट कुछ भी नहीं मिलने वाला इस गाड़ी के अंदर आपको। ठीक है भाई, तो ये हो गए हमारा पूरा का पूरा। अब इंटीरियर की बात, पीछे भी ऐसा कुछ नहीं मिलेगा आपको, एसी वेंट्स वगैरह मिल।
तो अब भाई साहब बूट स्पेस की बात करेंगे। रिक्वेस्ट सेंसर जैसे वगैरह कोई भी चीज़ नहीं मिलती है। यहाँ आपको पार्सल ट्रे देखने के लिए मिल जाएगी। बूट स्पेस ठीक ठाक है गाड़ी के अंदर, कोई हुक वगैरह या कोई भी लाइट्स अंदर नहीं मिलती हैं। ये तो भाई एक बहुत अच्छी ही चीज़ है वैसे देखी जाए तो भाई बेस मॉडल में और इतने अच्छे कम प्राइस में एक अच्छी गाड़ी ठीक है। और हाँ एक चीज़ और बताऊँ, इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत बढ़िया है, बहुत अच्छी है। अब एक चीज़ और रह गई है मुझे बताने में आपको, वो रह गई है भाई इसके इंजन की स्पेसिफिकेशन। इसमें हमारा 1000 सीसी का थ्री सिलेंडर पेट्रोल की सीरीज़ का वन लीटर पेट्रोल इंजन देखने के लिए मिल जाता है, जो कि आपको 68 bhp की पावर 91 एनएम का टॉर्क निकाल के दे देगा। तो ये एक बहुत अच्छी खासी बात इस गाड़ी में हो जाती है। तो ये रही भाई हमारे इस तरह की वीडियो। प्राइस आपको इस गाड़ी के पता ही होंगे, तो इसलिए मैंने वीडियो में मेंशन नहीं किए, ना ही मैंने बताए हैं। ठीक है भाई, Mileage भी आप सभी को पता है S-Presso का, तो ये भी मैंने नहीं बताया। बाकी सारी की सारी स्पेसिफिकेशन जो भी थी मैं दे सकता था आपको इन्फॉर्मेशन, वो मैंने आपको दे दी है। तो भाई इस तरीके की हमारी एक ये वीडियो थी Maruti Suzuki S-Presso के बारे में, मिनी एसयूवी कह सकते हैं, हैचबैक सेगमेंट की गाड़ी है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। हमारे चैनल पर अगर आप नए हैं सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाना भाई। आप लोगों की सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। मैं आपके लिए इसी तरीके की वीडियो अच्छी अच्छी लाता रहूँगा आगे भी। अब मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो।